Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो अगर मैं बात करूं आज के इस पर्टिकुलर सेशन की तो काफी इंपॉर्टेंट और खास होने वाला है। क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूं? क्योंकि अगर आप लोगों ने पहला लेक्चर देखा हो जो कि आपका SSC CHSL के सिलेबस पर बेस्ड था, तो वहां पे हम लोगों ने देखा कि इस पर्टिकुलर टॉपिक से, यानी कि अगर हम बात करें श्रृंखला या फिर सीरीज की, तो हर एक शिफ्ट में आपको यहाँ पे पांच से लेकर के आठ क्वेश्चन तक देखने को मिल रहे हैं। यानी कि अगर हम बात करें रीजनिंग सेक्शन की तो आउट ऑफ 25 यहाँ पे पांच से आठ क्वेश्चन केवल और केवल इस पर्टिकुलर आपको टॉपिक से देखने को मिलेंगे, यानी कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर चाहे हम बात करें SSC CGL की या फिर SSC CHSL की, तो सबसे पहली चीज तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें सीरीज की, तो सीरीज का यहाँ पे जो मतलब है वो केवल नंबर सीरीज से नहीं है। यहाँ पे हम बात करेंगे अल्फाबेटिकल सीरीज की भी, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज की भी, और कुछ मिसलिनियस टाइप के जो आपके सीरीज से रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं उनके बारे में भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यानी कि काफी डिटेल में हम लोग इसको कवर अप करने वाले हैं। यहाँ पे वेरियस लॉजिक्स को भी हम लोग जानेंगे। और अगर हम बात करें यहाँ पे सीरीज को पढ़ने के बाद आपके दूसरे टॉपिक्स में भी आपको हेल्प मिलने वाली है, जैसे कि हम बात करें मैथमेटिकल ऑपरेशंस या हम बात करें आपका मिसिंग नंबर, तो इस पर बेस्ड भी क्वेश्चंस आप इजीली बना पाएंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो नंबर से रिलेटेड आपको जो एनालॉगी के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं वहां पे भी सीरीज का चैप्टर कवर अप करने के बाद आपको काफी हेल्प मिलने वाली है। अब जैसा कि मैंने यहाँ पे डिस्कस किया कि हम न केवल यहाँ पे नंबर सीरीज के बारे में चर्चा करेंगे, साथ ही साथ हम अल्फाबेटिकल सीरीज के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो अगर आप लोगों को याद हो, आप लोगों ने कोडिंग डिकोडिंग का टॉपिक कवर अप किया है हमारे साथ, आप लोगों ने उस सेशन को अगर देखा है तो वहां पे मैंने आप लोगों को बताया था कि कोडिंग डिकोडिंग में ना केवल आप यहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस बना पाएंगे, साथ ही साथ हम अगर बात करें यहाँ पे अल्फाबेटिकल से पर बेस्ड, अल्फाबेट पर बेस्ड एनालॉगी की, या फिर अगर हम बात करें अल्फाबेटिकल सीरीज की, तो वहां पे भी आपको काफी हेल्प मिलेगा। It means कि यहाँ पे अगर मैं बात करूँ अल्फाबेटिकल सीरीज की, तो मैं अल्फाबेटिकल सीरीज में केवल और केवल लेटर्स के प्लेस वैल्यू की टर्मिनोलॉजी में डील करने वाला हूँ, यानी कि मैं बहुत डिटेल में अल्फाबेटिकल सीरीज पे बेसिक पे जाने वाला नहीं हूं, क्योंकि उसको मैंने ऑलरेडी कवर अप करा दिया है कहाँ पे, कोडिंग डिकोडिंग के चैप्टर में। तो अगर आपने कोडिंग डिकोडिंग का टॉपिक अभी तक नहीं देखा तो आप उस सेशन को देख सकते हैं। चलिए, तो सबसे पहले अगर हम बात करें सीरीज की, तो हम लोग यहाँ पे टाइप ऑफ क्वेश्चंस की बात करेंगे, जिनमें सबसे पहले बात करेंगे हम लोग किसकी, नंबर सीरीज की। नंबर सीरीज की अगर बात हम बात करें तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे अल्फाबेटिकल सीरीज की। या फिर हम बात करेंगे यहाँ पे अल्फा न्यूमेरिक सीरीज।
क्लियर। इसके अलावा हम मिसलिनियस सीरीज की भी बात करेंगे, ठीक है। इसके अलावा हम मिसलिनियस सीरीज की बात करेंगे, जो अन्य आपके मिसलिनियस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड, उसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बेसिकली ये चार प्रकार के प्रश्न हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे अल्फाबेटिकल एंड मिसलिनियस सीरीज में आपके बैंकिंग में जिस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं वो आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलते। अगर हम बात करें बैंकिंग की तो बैंकिंग में आपके अल्फाबेटिकल एंड मिसलिनियस सीरीज से पांच नंबर तक के क्वेश्चंस बन, आ, पूछे जाते हैं। यानी कि हम बात करेंगे यहाँ पे केवल नंबर सीरीज की, अल्फाबेटिकल सीरीज की, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज की या कुछ मिसलिनियस टाइप की सीरीज, यानी कि जो भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं, जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए हैं या आपके अपकमिंग एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, उन क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे बेसिकली डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। चलिए अब इसके अलावा अगर मैं बात करूं सबसे पहले नंबर सीरीज की, यानी कि सबसे पहले अगर हम नंबर सीरीज की बात करें तो नंबर सीरीज में सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है और नंबर सीरीज में क्वेश्चन आपसे कितने प्रकार से पूछे जाते हैं। तो अगर हम बात करें नंबर सीरीज की तो नंबर सीरीज में बेसिकली आपसे दो प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो आपको बताना होता है मिसिंग टर्म यानी कि लुप्त पद, और दूसरा अगर हम बात करें तो आपको बताना होता है रॉन्ग टर्म यानी कि गलत पद, ठीक है। तो आपको सीरीज दी गई होगी, आपको बताना होगा कि कौन सा यहाँ पे टर्म क्या है, रॉन्ग है, या आपको सीरीज दी गई होगी और आपको एक मिसिंग टर्म होगा जो कि आपको फिल करना होगा। तो दोनों ही प्रकार के प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। मैं तरीका आपको बताऊंगा रॉन्ग टर्म सीरीज का, लेकिन अगर हम बात करें जो बेसिक होने वाला है हमारा वो केवल और केवल मिसिंग सीरीज से रिलेटेड होने वाला है, क्योंकि आपके एग्जाम में बेसिकली अगर हम बात करें एसएससी के एग्जाम में तो एसएससी के एग्जाम में आपको मिसिंग टर्म पर बेस्ड सीरीज ही देखने को मिलती है, रॉन्ग टर्म पर बेस्ड सीरीज आपको देखने को नहीं मिलती है, ठीक है। तो बेसिकली हमारा जो फोकस है वो क्या है, exam-oriented content आपको डिलीवर किया जाए और कहीं ना कहीं आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी बातें महत्वपूर्ण है उसको आप कवर अप कर सकें, ठीक है। बाकी यहाँ पे मैं तरीका सारे बताऊंगा कि सारे तरीकों से आप कैसे क्वेश्चंस को आसानी से कर सकते हैं, फिर चाहे वो आपका रॉन्ग टर्म पर बेस्ड क्वेश्चन हो या आपका मिसिंग टर्म पर बेस्ड क्वेश्चन हो, ठीक है। चलिए तो हम लोग सीधे सीधे आते हैं कहाँ पे, नंबर सीरीज पे। कुछ प्रश्नों की हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं और आपको बताना है यहाँ पे कमेंट करके कि पूछे गए जितने भी यहाँ पे आपसे मैं क्वेश्चन से डिस्कस कर रहा हूँ, फिर चाहे मैं आपसे नंबर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ या फिर आपके अल्फाबेट पर बेस्ड क्वेश्चंस, तो आपको बताना है कि आपके इनमें से कितने क्वेश्चन बने या कौन से ऐसे लॉजिक्स थे जिनके साथ आप पहली बार फैमिलियर हो रहे हैं, यानी कि इससे पहले आप उन लॉजिक्स के साथ में फैमिलियर नहीं थे, ये लॉजिक्स आपके लिए बिल्कुल नए हैं। तो हम यहाँ पे वेरियस लॉजिक्स की भी चर्चा करेंगे। अगर हम लॉजिक की बात करें तो कुछ बेसिक लॉजिक्स को भी हम लोग यहाँ पे जान लेते हैं।
चलिए कुछ बेसिक लॉजिक्स की भी हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं जो कि आपको यहाँ पे सीरीज में यूज करने होते हैं। तो सबसे पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट आपका लॉजिक यहाँ पे लगने वाला है वो होता है आपका डिफरेंस। यानी कि अगर हम बात करें सीरीज की तो पूरा का पूरा जो आप सीरीज चैप्टर देखोगे वहां पे बेसिकली आपका क्या लगता हुआ आपको दिखाई देगा, डिफरेंस लगता हुआ दिखाई देगा। और इन्हीं डिफरेंस के बेस पे, यानी कि हम difference between two different terms की बात कर रहे हैं, यानी कि दो विभिन्न पदों के बीच के अंतर की हम बात कर रहे हैं। और जब यहाँ पे टू डिफरेंट अगर हम टर्म्स की बात करें और उनके बीच के हम डिफरेंस की बात करेंगे तो यहीं से आप यह पिक कर पाते हैं कि यहाँ पे लॉजिक क्या लग रहा है, यानी कि यहाँ पे एडिशन हो रहा है, सब्ट्रैक्शन हो रहा है, डिवीजन हो रहा है, या फिर यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो स्क्वायर लग रहा है या फिर क्यूब का लॉजिक लग रहा है। तो लॉजिक क्या लग रहा है ये हमें कैसे पता चलेगा, जब हम बात करेंगे किसकी, difference between two different terms, यानी कि दो विभिन्न पदों के बीच के अंतर का जब हम बात करेंगे तो यह हमें पता चलेगा कि यहाँ पे एडिशन हो रहा है, सब्ट्रैक्शन हो रहा है, डिवीजन हो रहा है, मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, या किसी नंबर का स्क्वायर या फिर क्यूब लगता हुआ दिखाई दे रहा है। और कई बार आपको यहाँ पे डबल डिफरेंस से भी क्वेश्चन बनता हुआ दिखाई देगा, यानी कि ओवरऑल अगर हम बात करें सीरीज की तो सीरीज पूरा का पूरा जो है आपका बेस्ड होने वाला है किसके ऊपर, डिफरेंस के ऊपर, यानी कि difference between two different terms, दो विभिन्न पदों के बीच का अंतर। ठीक है, तो यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट हो जाएगा जिसके तहत आप जान पाएंगे कि एडिशन हो रहा है, सब्ट्रैक्शन हो रहा है, डिवीजन हो रहा है, मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, स्क्वायर या फिर क्यूब, क्या लॉजिक लग रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि अगर आप सीरीज के क्वेश्चन को चाहते हैं कि आप आसानी से बना पाए, आसानी से आप लॉजिक क्रैक कर पाए, तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे आपके कैलकुलेशन की। कैलकुलेशन पे आपका बेहतर कमांड होना चाहिए, स्क्वायर एंड क्यूब्स आपको पता होना चाहिए, और स्क्वायर एंड क्यूब्स के ऊपर मैं हर एक सेशन में ऑलरेडी डिस्कस करता चला आ रहा हूं, तो एटलीस्ट अब तो जाग जाइए क्योंकि एग्जाम काफी नजदीक है और आपको कम से कम तीस तक के स्क्वायर्स, बीस तक के क्यूब्स, और इसके अलावा मैं ट्रिक्स की बात कर रहा हूं तो ट्रिक के ऊपर भी हम लोग कभी डिस्कस करेंगे फ्री टाइम में। यानी कि पहले मेन मोटिव क्या है कि आपके सारे के सारे जो टॉपिक्स है उसको कवर अप कराया जाए, साथ ही साथ हम यहाँ पे कुछ प्रीवियस ईयर पेपर और आपके अगर हम बात करें मॉडल पेपर को भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए, तो कैलकुलेशन पे कमांड होना चाहिए। इसके अलावा अगर हम बात करें यूनिट डिजिट का भी हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे। यूनिट डिजिट के मेथड से हम लोग यहाँ पे जान पाएंगे कि एक्चुअल में जो लॉजिक हम यहाँ पे पिक कर रहे हैं क्या वैसा लॉजिक हमें लगता हुआ दिखाई दे रहा है या फिर नहीं दिखाई दे रहा। तो आते हैं यहाँ पे हम लोग सीधे क्वेश्चंस पे। तो अभी हम लोग बिना ऑप्शन के ही क्वेश्चन को देखेंगे, यानी कि लॉजिक को समझने का प्रयास करेंगे कि कैसे हमें यहाँ पे क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है। चलिए, तो मैंने जैसा कहा सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, डिफरेंस। तो अगर हम बात करें यहाँ पे पहले क्वेश्चन की, चलिए पहले अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे आप थ्री से थ्री देख पा रहे हैं, यानी कि डिफरेंस की बात करें तो जीरो का डिफरेंस। थ्री से सेवन देख पा रहे हैं कितने का डिफरेंस, फोर का डिफरेंस। सेवन से ट्वेंटी थ्री देख पा रहे हैं कितने का डिफरेंस, सिक्सटीन का डिफरेंस। और ट्वेंटी थ्री से नाइन्टी फाइव देख पा रहे हैं तो यहाँ पे आपको सेवेंटी टू का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अब अगर हम बात करें नंबर्स की तो अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे जो चार है वो क्या है, थ्री का मल्टीप्लाई अगर हम वन में करें और प्लस वन कर दें तो हमें क्या मिल गया, चार मिल गया। यानी कि इसमें हमें क्या करना था, तीन का मल्टीप्लाई वन प्लस वन करके तीन में ऐड कर देना था तो हमें अगला टर्म मिल जाता। इन द सेम वे अगर हम सिक्सटीन की बात करें तो आप देख पा रहे हैं कि सेवन इंटू टू फोर्टीन होता है, प्लस टू की बात करें तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन, यानी कि सेवन में हम क्या करें सिक्सटीन को ऐड कर दे तो नेक्स्ट टर्म हमें मिल जाएगा। इन द सेम वे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ट्वेंटी थ्री से अगर हम सेवेंटी टू का कंपैरिजन करें तो यहाँ पे क्या होता है कि आसपास के जो छोटे छोटे से मल्टीप्लिकेशन है उनसे आप क्या करेंगे, लॉजिक पिक करेंगे और यहाँ पे आप यूनिट डिजिट का यूज करेंगे। कैसे यूज करेंगे, थ्री थ्री जा कितना हो जाएगा नाइन, यूनिट डिजिट मिल जाएगा नाइन और प्लस थ्री करेंगे तो यूनिट डिजिट मिल जाएगा आपको टू, जो कि यहाँ पे आपको वैलिड होता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि यहाँ पे लॉजिक की अगर हम बात करें तो क्या हो रहा है, हालांकि यहाँ पे इसको भी ये छोटा सा ही नंबर है, टू थ्री जा की बात करें तो कितना होता है सिक्स होता है, यानी कि सिक्सटी मिल जाएगा और थ्री थ्री जा नाइन यानी कि सिक्सटी नाइन आपको वैल्यू मिल जाएगी। प्लस थ्री करोगे तो कितना हो जाएगा सेवेंटी टू, यानी कि मल्टीप्लाइड बाई थ्री प्लस थ्री हम कर दे रहे हैं तो हमें कितना मिल जा रहा है सेवेंटी टू मिल जा रहा है, यानी कि सेवेंटी टू को हम जोड़ देंगे ट्वेंटी थ्री में तो अगला टर्म हमें मिल जाएगा। यानी कि अगर हम नेक्स्ट की बात करें कि हमें नाइन्टी फाइव में क्या ऐड करना होगा तो हमें ऐड करना होगा मल्टीप्लाइड बाई फोर प्लस फोर करके, यानी कि नाइन्टी का मल्टीप्लाइड बाई फोर करेंगे प्लस फोर करेंगे तो कितना आ जाएगा वैल्यू नौ चौक छत्तीस यानी कि तीन सौ साठ और फाइव फोर जा ट्वेंटी यानी कि तीन सौ अस्सी और प्लस फोर करोगे तो तीन सौ चौरासी यानी कि थ्री एट्टी फोर आपको क्या करना होगा नाइन्टी फाइव में ऐड करना होगा। तो फोर प्लस फाइव नाइन हो जाएगा, नौ आठ सत्रह यहाँ पे हो जाएगा आपका सेवन कैरी जाएगा वन यानी कि फोर सेवेंटी नाइन। फोर सेवेंटी नाइन क्या आ जाएगा आपका अगला टर्म आ जाएगा। क्लियर। अब इसका दूसरे तरीके की भी हम बात कर लेते हैं कि दूसरा तरीका यहाँ पे क्या होने वाला है। तो ये मैं बात कर रहा था कि बेसिकली आपका डिफरेंस हम कैसे यूज करते हैं और डिफरेंस के बेसिस पे आप कैसे आसानी से लॉजिक क्रैक कर पाते हैं कि लॉजिक क्या लग रहा है। ठीक है, चलिए अगर मैं दूसरे तरीके की बात करूं तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं, हम कह सकते थे इसको इंटू वन प्लस जीरो यहाँ पे हम कह सकते थे इंटू टू। ये कब के लिए है? जब आप डिफरेंस के साथ वेरियस टाइप के क्वेश्चंस की ठीक ठाक प्रैक्टिस कर लेते हैं। और मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि यह भी उन टॉपिक्स में से आता है, यानी कि अगर हम बात करें सीरीज की और बेसिकली नंबर सीरीज की, तो नंबर सीरीज उन टॉपिक्स में से आता है जहां पे आपको कसम खा के नहीं बैठना होता कि आज या तो हम रहेंगे या तो क्वेश्चन रहेगा। बनता है तो ठीक, हालांकि बेसिकली मैंने बात करी है कि मिसिंग नंबर हो गया, कई बार आपके एनालॉगी पर बेस्ड क्वेश्चन हो जाते हैं जो कि एक बार में नहीं क्रैक होते। तो ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि अगर आपसे बना विद इन टाइम, यानी कि टाइम क्या है अपने पास लेस देन वन मिनट, और हम क्या करते हैं पाँच मिनट छः मिनट एक ही क्वेश्चन पे बर्बाद कर देते हैं, तो ऐसा हमें बिल्कुल नहीं करना। विद इन वन मिनट यानी कि max to max one minute में अगर लॉजिक क्रैक होता है तब आप क्वेश्चंस को मतलब क्वेश्चन को आगे आप कंटिन्यू करेंगे, सॉल्व करेंगे। अदरवाइज आप उसको क्या करेंगे, मार्क फॉर रिव्यू के लिए रखेंगे। लास्ट में आपके पास जो टाइम बचा वो आप बेशक उस पर जितना आपके पास टाइम बचा आप उस पर पूरा दे दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन आप एग्जाम के बीच में इन क्वेश्चंस पे बहुत अधिक समय बर्बाद नहीं करेंगे। इतना प्रैक्टिस करके जाइए, इतना आप क्वेश्चंस बना करके जाइए कि आसानी से देखते ही क्वेश्चन आपसे क्रैक होना चाहिए, और मोस्ट प्रोबेबली आपसे क्वेश्चंस बन भी जाते हैं। बट इन केस ऐसा होता है कि अगर आपसे क्वेश्चन नहीं बन पा रहा एग्जाम हॉल में, तो बिल्कुल भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है, टाइम अपना वहां पे वेस्ट करने की जरूरत नहीं। आप उसको मार्क फॉर रिव्यू करिए और आराम से जो आपके पास लास्ट में टाइम बचा है कूल माइंड होकर के बिल्कुल ठंडे दिमाग से आप उसको बनाइए। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप एग्जाम हॉल में होते हैं, लॉजिक नहीं क्रैक होता, और जैसे ही हॉल के बाहर निकलते हैं, मतलब बाहर निकलते साथ ही आपके दिमाग में हिट हो जाता है कि यार यहाँ पे तो ये लॉजिक लग रहा था, ठीक है। तो ऐसा सिचुएशन बनता है, ऐसा सिचुएशन कई बार होता है। तो बहुत बहुत ज़्यादा किसी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पर टाइम देने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ into two plus one, into three plus two, into four plus three, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इंटू फाइव और प्लस फोर। तो नाइन फाइव जा की बात करें तो कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव, और फाइव फाइव जा की बात करें तो ट्वेंटी फाइव, यानी कि पाँच सौ पिचहत्तर, सॉरी फोर सेवेंटी फाइव, चार सौ पिचहत्तर, और प्लस फोर कर दोगे तो कितना हो जाएगा फोर सेवेंटी नाइन, जो कि आपको देखने को मिला था, ठीक है। बात करेंगे यहाँ पे हम लोग अगले क्वेश्चन की। इतने सारे मैं क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको यहीं पे करा दूंगा कि आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम लोग बेसिक जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट, बेसिक जो अप्रोच होने वाला है पहले उस पर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, उसके हिसाब से हम लोग यहाँ क्वेश्चंस को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ग्यारह में अगर आप यहाँ पे बारह जोड़ोगे तो कितना मिल जाएगा, तेईस मिल जाएगा। अगर हम तेईस और पैंतालीस की बात करें तो यहाँ पे तेईस और पैंतालीस में अंतर जो है वो आपका बाईस का है। <clears throat> फिर अगर हम बात करें पैंतालीस और इक्यानवे में तो यहाँ पे आपके फोर्टी सिक्स का अंतर है।
और यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको 90 का अंतर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो मैंने कहा अगर आपने डिफरेंस निकाल लिया तो आधा काम आपका वहीं से होता हुआ आपको दिखाई देगा। मल्टीपल में भी है तो आप देखेंगे कि कितने के मल्टीपल के आसपास यहाँ पे नेक्स्ट टर्म आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं 12 यानी कि 11 से एक अधिक बढ़ा के हमने जोड़ा तो क्या मिल गया हमें 12, और इसको हमने जब ऐड किया 11 में तो हमें मिल गया नेक्स्ट टर्म। अब नेक्स्ट टर्म में आप देख रहे हैं कि इससे हमने क्या किया, एक कम कर दिया यानी कि 22, और इसको हमने 23 में जोड़ दिया तो मिल गया हमें अगला टर्म। यानी कि पहले में हमने क्या किया था, इस नंबर में प्लस वन किया, नेक्स्ट में हमने इसमें माइनस वन किया, अगले वाले में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हमने क्या किया, प्लस वन किया तो हमें नेक्स्ट टर्म मिल गया, और नेक्स्ट में हमने क्या किया, माइनस वन किया, यानी कि plus one minus one plus one minus one यहाँ पे आपको अल्टरनेट होता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि नेक्स्ट क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमें प्लस वन करना होगा, यानी कि इस नंबर में हमें क्या करना होगा, प्लस वन और प्लस वन करेंगे तो वैल्यू कितनी मिल जाएगी वन एट्टी टू, जिसको आपको ऐड कर देना है तो मिल जाएगा कितना थ्री सिक्सटी थ्री, यानी कि अट्ठारह दूनी छत्तीस और एक का डबल दो यानी कि तीन सौ बासठ प्लस एक कर दोगे तो तीन सौ तिरसठ यानी कि थ्री सिक्सटी थ्री आपको मिल जाएगी वैल्यू। अब इसी क्वेश्चन को जो बेसिक तरीका था करने का, यानी कि ठीक ठाक प्रैक्टिस करने के बाद, वो ये था कि 11 के यहाँ के डबल के आसपास का नंबर आपको दिखाई दे रहा है तो लॉजिक क्या हो जाएगा, इंटू टू प्लस वन, यहाँ पे भी डबल के आसपास की वैल्यू दिखाई दे रही है तो into two minus one, double के आसपास यानी कि इंटू टू प्लस वन होता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे भी वैल्यू डबल के आसपास तो इंटू टू माइनस वन होता हुआ दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट क्या हो जाएगा, इंटू टू प्लस वन, इसको करेंगे तो भी आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री सिक्सटी थ्री, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे देखो अब तक थोड़ा सा समझ में आ चुका होगा कि यहाँ पे हमें क्या करना है, डिफरेंस लेकर के भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब हम आएंगे बेसिक पे कि बेसिकली हमें करना कैसे होता है एग्जाम में विद इन टाइम की जब हम बात करेंगे तो। तो यहाँ पे देखो वन के मल्टीपल के आसपास है, यहाँ पे टू के मल्टीपल के आसपास है, यहाँ पे अगर हम देखें तो थ्री के मल्टीपल के आसपास की वैल्यू है। बाकी चेक करने के लिए हम फोर के मल्टीपल पे यूनिट डिजिट से यहाँ पे काम चला लेंगे, पूरा पूरा हमें कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं, हमें केवल क्या जरूरत है यहाँ पे लॉजिक क्रैक करने की। और ऑप्शन के साथ भी कैसे हमें क्वेश्चन को विद इन टाइम बनाना है उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे, पहले थोड़ा सा बेसिक समझ लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें वन के मल्टीपल के आसपास है तो इसको हम कैसे बना सकते थे, मल्टीप्लाइड बाई वन प्लस वन। अब ये लॉजिक यहाँ पे वैलिड है या नहीं है आगे हम देखेंगे। ये टू के मल्टीपल के आसपास है यानी कि मल्टीप्लाइड बाई टू प्लस टू होता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाई थ्री प्लस थ्री होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो क्या आप हम यहाँ पे 57 की टेबल फोर टाइम्स पढ़ेंगे, ऐसा जरूरी नहीं है। यूनिट डिजिट से काम चलाएंगे यानी कि मल्टीप्लाइड बाई फोर प्लस फोर करके देखेंगे कि यूनिट डिजिट हमें टू मिलेगी या नहीं मिलेगी। अगर मिलती है तो नेक्स्ट हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाइड बाई फाइव प्लस फाइव करेंगे। चेक कैसे करोगे, सेवन फोर जा करोगे यूनिट डिजिट मिलेगा ट्वेंटी फोर, सॉरी ट्वेंटी एट, यानी कि यूनिट डिजिट मिल गया आपको एट।
और प्लस फोर करोगे तो यूनिट डिजिट मिल जाएगा आपको टू, जो कि यहाँ पे होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि लॉजिक आपका क्या है, वैलिड है, आपको यहाँ पे पूरा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट में क्या करेंगे, मल्टीप्लाइड बाय फाइव प्लस फाइव करोगे तो अगर आपके ऑप्शन में यूनिट डिजिट केवल एक ही ऐसा यहाँ पे ऑप्शन में आपके नंबर दिखाई दे रहा है जिसका यूनिट डिजिट फाइव है, तो आप उसको आंख बंद करके आंसर मार के चले आना, पूरा पूरा आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं इस नंबर को भी, ठीक है। हालांकि यहाँ पे जब आप क्या करोगे, मल्टीप्लाइड बाई फाइव करोगे तो टू फाइव ज़ा टेन कैरी वन जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन प्लस वन करोगे सिक्सटीन कैरी वन जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन प्लस वन करोगे इलेवन हो जाएगा, प्लस फाइव करोगे यानी कि वैल्यू मिल जाएगी इलेवन सिक्सटी फाइव। तो पूरा इस तरीके से आपको कैलकुलेट नहीं करना है, आपको केवल क्या करना है, देखना है कि अगर एक ही ऐसा नंबर है जिसका यूनिट डिजिट फाइव है तो आप उस नंबर को क्या करोगे, आंसर मार्क करके आगे बढ़ जाओगे, ठीक है। बात करते हैं हम लोग यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। तो यहाँ पे भी आपको वन का मल्टीपल दिखाई दे रहा है, यहाँ पे टू का मल्टीपल, यहाँ पे थ्री का मल्टीपल और यहाँ पे हम चेक करेंगे यूनिट डिजिट से, ठीक है। तो अगर हम देखें यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाई वन प्लस जीरो, यहाँ पे देखें तो मल्टीप्लाइड बाई टू माइनस वन, यहाँ पे देखें तो मल्टीप्लाइड बाई थ्री, यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाई थ्री प्लस टू। अब देखो यहाँ पे एक बार हुआ प्लस, एक बार हुआ माइनस और अगेन यहाँ पे आपको देखने को मिला प्लस। यहाँ पे अगर हम प्लस या माइनस कुछ भी रख सकते थे, बात वही थी, लेकिन यहाँ पे आपको माइनस के बाद प्लस मिला, इट मीन्स हम ये कंसीडर करेंगे कि अल्टरनेट प्लस और माइनस का यहाँ पे आपको देखने को लॉजिक मिल रहा है। अब नेक्स्ट में क्या होगा, नेक्स्ट में होगा माइनस और मल्टीप्लाइड बाई होगा किससे, फोर से, तो माइनस होगा कितना, थ्री। तो फाइव फोर जा होता है ट्वेंटी, यूनिट डिजिट होता है जीरो और माइनस थ्री करोगे तो यूनिट डिजिट मिल जाएगा सेवन, यानी कि लॉजिक हमारा पूरी तरह से क्या है, वैलिड है। तो यानी कि इसके अगले अगर हम टर्म की बात करें तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई हो जाएगा आपका फाइव और प्लस का आ जाएगा आपका फोर। तो मल्टीप्लाइड बाई फाइव करोगे, ये वाला टर्म कैसे मिला हमें, हमें मिला मल्टीप्लाइड बाई फोर माइनस थ्री करके। तो नेक्स्ट टर्म कैसे मिलेगा हमें, मल्टीप्लाइड बाई फाइव प्लस फोर करके। तो अगर हम बात करें फाइव की तो तेरह पचे पैंसठ यानी कि छः सौ पचास, सात पचे पैंतीस, छः सौ पिचासी और प्लस चार करोगे तो छः सौ नवासी यानी कि सिक्स एट्टी नाइन, ठीक है। अब पूरा पूरा भी इसको क्या कर सकते थे, मल्टीप्लाई कर सकते थे। देखो टाइम आपको बचाना है, कैलकुलेशन आपका फास्ट होना चाहिए, कैसे हो इट डजेंट मैटर कि आप कैसे फास्ट कैलकुलेट करते हो, ठीक है। अगर आप इस तरीके से इसको बनाओगे सेवन फाइव जा थर्टी फाइव कैरी जाएगा, थ्री फाइव थ्री जा फिफ्टीन प्लस थ्री एटीन, फिर उसके बाद फाइव वन जा फाइव प्लस वन करोगे सिक्स, फिर इसमें चार आप जोड़ोगे, यानी कि काफ़ी आपका ये टाइम टेकिंग हो जाएगा। तो आप मेंटली कितनी तेज कैलकुलेट कर पाते हैं, ऑप्शन को कैसे पिक करते हैं, अगर एक ही ऑप्शन में यूनिट डिजिट नाइन है तो आप उस ऑप्शन के साथ में जाएंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है सिक्स, यानी कि अगर हम सिक्स की बात करें तो ये मल्टीप्लाइड बाय वन के भी पास है और मल्टीप्लाइड बाय टू के भी पास है, यानी कि यहाँ पे हम बोल सकते हैं मल्टीप्लाइड बाय वन भी हो सकता है logic, multiplied by one plus two, या फिर मल्टीप्लाइड बाय टू माइनस टू, दोनों ही तरह के लॉजिक आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका मल्टीप्लाइड बाय थ्री भी हो सकता है, यानी कि मल्टीप्लाइड बाय थ्री माइनस टू, या हो सकता था मल्टीप्लाइड बाय टू प्लस फोर, दोनों ही तरीके के लॉजिक देखने को मिल सकते थे। इससे इसको रिलेट करोगे तो ये भी आपको वैलिड होता हुआ दिखाई देगा, इससे इसको रिलेट करोगे तो ये भी आपको क्या वैलिड होता हुआ दिखाई देगा। ध्यान ये देना कि यहाँ पे प्लस वाला टू का डबल क्या हो जा रहा है, फोर हो जा रहा है, तो अगला या तो टू मिले या तो सिक्स मिले या तो एट मिले, कुछ भी मिले, लेकिन इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग एक पैटर्न को फॉलो करेगा। जबकि यहाँ पे अगर हम बात करें, जब हम मल्टीप्लाइड बाई टू को लेकर के चल रहे हैं तो यहाँ पे भी माइनस टू हुआ, यहाँ पे भी माइनस टू हुआ, यानी कि यहाँ पे अगर हम मल्टीप्लाइड बाई फोर करेंगे तो भी माइनस टू होकर हमें ये नंबर मिलना चाहिए था, जो कि हमें मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। इट मीन्स यहाँ पे जो लॉजिक हमें फॉलो करना है वो कौन सा फॉलो करना है, हमें लॉजिक यहाँ पे फॉलो करना है मल्टीप्लाइड बाई वन प्लस टू का लॉजिक। क्लियर? चलिए, तो अगर हम बात करें multiplied by one plus two multiplied by two plus four, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई थ्री हो जाएगा, यानी कि फोर्टी एट हो जाएगा, सोलह तिया अड़तालीस हो जाएगा, प्लस कितना होता हुआ दिखाई दे रहा है eight, multiplied by three plus eight. तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाइड, देखो यहाँ टू का डबल हो गया फोर, फोर का डबल हो गया एट, तो एट का डबल कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा, और मल्टीप्लाई किससे करोगे, फोर से, तो सिक्स फोर जा कितना होगा, सिक्स फोर जा होगा ट्वेंटी फोर, यूनिट डिजिट मिल जाएगा आपको कितना, फोर, और प्लस सिक्सटीन करोगे यानी कि सिक्स करोगे तो यूनिट डिजिट आपका कितना आ जाएगा, जीरो, जो कि आपको वैलिड होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो डायरेक्ट हम क्या करेंगे, इसको ना मल्टीप्लाई करके इसी टाइम को यूटिलाइज करेंगे कहाँ, नेक्स्ट टर्म में, यानी कि मल्टीप्लाइड बाय फोर प्लस सिक्सटीन किए तो आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाइड बाय फाइव प्लस थर्टी टू। और यूनिट डिजिट की बात करें तो अगर टू के साथ में कोई ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है तो आप उस ऑप्शन को क्या करोगे, एज आंसर मार्क करके आगे बढ़ जाओगे। चौबीस की अगर हम बात करें, बीस पंचे सौ, चार पंचे बीस, यानी कि हो जाएगा बारह सौ और प्लस बत्तीस। ठीक है, यहाँ पे अगर हम देखें ऐसे अगर आप जाते हैं तो भी आपको आंसर बारह सौ बत्तीस यहाँ पे देखने को मिलेगा। दोनों ही तरीके मैंने आपको बताया कि आप ओरली कैसे कैलकुलेट करेंगे और पूरा का पूरा स्टेप फॉलो करके कैसे करेंगे, या अगर मैं बात करूँ तो यूनिट डिजिट के साथ आप कैसे कैलकुलेट करके आंसर मार्क करेंगे, सारे ही तरीके मैं यहाँ पे आपको बताते चल रहा हूँ। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की।
तो देखो ये भी नहीं कि बिल्कुल आपको एकदम इजी इजी क्वेश्चन करा के निकल जाऊं, यहाँ पे जो भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है बिल्कुल ठीक ठाक लेवल का क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। अगर इन क्वेश्चंस को आप बना पा रहे तो कहीं ना कहीं जो आपको एग्जाम में देखने को क्वेश्चंस मिलेंगे उनको भी आप आसानी से हल कर पाएंगे, कोई भी आपको कठिनाई नहीं होने वाली है। और एकदम इजी इजी से हलवा हलवा क्वेश्चन अगर बना करके जाओगे, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस मिल गए जो कि आपसे पूछे भी जाते हैं, तो वहां कहोगे कि ये तो हमारे बस का नहीं है, फिर वहां पे या तो कसम खा के बैठोगे और रेस से बाहर जाओगे। तो ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आराम से पेशेंस के साथ सेशन को वॉच करिए और ईमानदारी के साथ कमेंट करिए, यानी कि कहीं ना कहीं आपका रिस्पॉन्स हमें दिखना चाहिए, आपका जो पार्टिसिपेशन है वो हमें दिखना चाहिए, वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और ख़ास होता है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि ऑलमोस्ट कोशिश यही होती है कि आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई किया जाए, तो आपके कमेंट पे बिल्कुल हमारी नज़र होती है। और कहीं ना कहीं किसी क्वेश्चन को लेके किसी टाइप ऑफ अगर हम बात करें, जैसे हम सीरीज़ की बात करें तो कहीं पे कोई भी दिक्कत है तो उसके लिए भी मैंने आप लोगों को बता रखा है कि टेलीग्राम ग्रुप है। हालांकि टेलीग्राम ग्रुप में बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस भी लगाई गई हैं, जैसे कि आप अननेसेसरी चैटिंग वगैरह ना कर सकें और जो उसका डेकोरम है उसको आप मेंटेन रखते हुए आगे उसको हम लोग उस सुविधा का आप लाभ उठा सकें और उस सुविधा को हम लोग कंटिन्यू कर सकें। ठीक है, चलिए बात करते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो 55 से हो जा रहा है 56, तो हमने कहा डिफरेंस, डिफरेंस आपको कितने का देखने को मिल रहा है, तो डिफरेंस आपको यहाँ पे एक का देखने को मिल रहा है, वो भी प्लस में। यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपको माइनस का 4 में डिफरेंस देखने को मिल रहा है, यहाँ पे अगर हम बात करें तो प्लस का 9 और यहाँ अगर हम बात करें तो माइनस का 16। इन नंबर्स पे अगर आप गौर करें तो ये क्या है, ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, ये भी क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये एक का स्क्वायर, ये दो का स्क्वायर, ये तीन का स्क्वायर, ये चार का स्क्वायर, तो अगला क्या हो जाएगा, पांच का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि 25 का यहाँ पे आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। प्लस में मिलेगा कि माइनस में मिलेगा, तो ये प्लस के बाद माइनस प्लस माइनस, अब क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो 45 और 25 की बात करें तो वैल्यू कितनी मिल जाएगी आपको, 70, यानी कि 70। आंसर क्या हो जाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए, 70। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। 4 से 10, 4 से 10 बताओ कितने के मल्टीपल के आसपास की वैल्यू आपको देखने को मिल रही है। तो अगर आप मल्टीपल की बात करेंगे तो आप कहेंगे कि दो के मल्टीपल के आसपास की वैल्यू, यानी कि मल्टीप्लाइड बाई 2 हम इसको बोल सकते हैं। अच्छा, मल्टीपल की बात हम कब करेंगे, जब वैल्यूज में हमें इंक्रीज देखने को मिलेगा नंबर्स के अकॉर्डिंग, यानी कि अगर हम यहाँ पे डबल का इंक्रीमेंट देख पा रहे हैं तो यहाँ पे ट्रिपल का मिलेगा या डबल के आसपास का इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, तो हम समझ लेंगे कि यहाँ पे क्या लग रहा है, मल्टीप्लीकेशन का लॉजिक आपको लगता हुआ दिखाई दे रहा है। नहीं समझ पाते हैं तो डिफरेंस से कैसे आपको उसको समझना है उसके बारे में हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही डिस्कस किया हुआ है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो डबल के आसपास है, डबल का अगर यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे या मल्टीप्लाइड बाई 3 माइनस 2 भी हो सकता है या मल्टीप्लाइड बाई 2 प्लस 2 भी हो सकता है। ठीक है, दोनों ही तरीकों को लेकर के कैसे एक साथ चलना है, कैसे उसको आइडेंटिफाई करना है, इसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। तो अभी हम बात करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाई 2 प्लस 2 की, फिर हम बात करेंगे मल्टीप्लाइड बाई 2 प्लस फोर की, यहाँ पे हम बात करेंगे मल्टीप्लाइड बाई टू, चौबीस दूना अड़तालीस प्लस आठ, यहाँ हम बात करेंगे छप्पन दूना एक सौ बारह प्लस सोलह। तो अगला क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई टू प्लस थर्टी टू, यानी कि एक सौ अट्ठाईस का डबल करोगे दो सौ छप्पन और दो, दो सौ अट्ठावन और यहाँ पे दो सौ अट्ठासी, टू एट्टी एट आपको वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको मल्टीपल के आसपास की वैल्यू नहीं दिख रही, तो सीधे सीधे हम पहले डिफरेंस की बात करेंगे। डिफरेंस की अगर हम बात करें तो 16 में से 7 जाएगा 9, यहाँ पे अगर हम बात करें तो 12 में से 6 जाएगा 6 और 3 में से 2 जाएगा तो 1। यहाँ पे अगर हम बात करें तो 7 में से 2 जाएगा 5 और 6 में से 4 जाएगा 2। यानी कि आगे आपको चेक करने की जरूरत नहीं, अगर आपने नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी है, मैंने कहा आपको स्क्वायर और क्यूब्स बिल्कुल प्रॉपर दिमाग में है, जो कि होना भी चाहिए नंबर सीरीज के क्वेश्चंस को सॉल्व करते समय, तो आपको यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है 9 होता है, 3 का स्क्वायर 16 होता है, 4 का स्क्वायर यहाँ पे आपको 5 का स्क्वायर देखने को मिला, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको 6 का स्क्वायर देखने को मिलना चाहिए और 7 6 मिलाओगे तो 13, यूनिट डिजिट भी आपको 3 देखने को मिल रही है। तो अगला क्या हो जाएगा, 7 का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि 9 3 की बात करें तो हो जाएगा 12, कैरी जाएगा 1, 4 1 हो जाएगा आपका 5 और यहाँ पे हो जाएगा 1, यानी कि 152 क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे सीधे सीधे हम डिफरेंस की बात करेंगे, यानी कि माइनस का 1 प्लस का 4 माइनस का 9 प्लस का 16, तो अगला क्या होना चाहिए, तो अगला यहाँ पे होना चाहिए माइनस का 25। तो I hope कि अभी तक ये बातें आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी और जो स्पीड है कहीं ना कहीं वो आपकी क्या हो चुकी होगी, अभी तक बूस्टअप हो चुकी होगी, जिससे आप आसानी से क्वेश्चन को विद इन टाइम बना पाए। यहाँ पे अगर हम बात करें आंसर की तो 11 में से 5 जाएगा तो 6 बचेगा और यहाँ पे 3 में से 2 जाएगा तो 1 बचेगा, यानी कि अगर हम बात करें 16 और 25 की तो वैल्यू मिल जाएगी आपको 41, यानी कि 41। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। तो अगले प्रश्न में हम बात करें यहाँ पे 2 से देखने को मिल रहा है आपको 7, यानी कि कितने का डिफरेंस, तो यहाँ पे 5 का डिफरेंस। यहाँ पे अगर हम बात करें तो कितने का डिफरेंस, तो यहाँ पे 9 में से 7 जाएगा 2 और 2 में से सॉरी ये तो 2 तो पूरा का पूरा हो जाएगा, यानी कि 22। यहाँ पे अगर हम बात करें 16 में से 9 जाएगा तो 7 बचेगा, 3 में से 2 जाएगा तो 1 बचेगा और 1 बचेगा। ठीक है, चलिए अब ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको मल्टीपल के आसपास की वैल्यू थी, लेकिन मैंने डिफरेंस लिख लिया, तो डिफरेंस जो हमने पहला तरीका यानी कि जो सबसे पहले क्वेश्चन में हम लोगों ने इंप्लीमेंट किया था उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो अगर आप 5 की बात कर रहे हैं तो 2 में हमने कितना जोड़ा, मल्टीप्लाइड बाई 2 प्लस 1, और इसको हमने जोड़ दिया दो में तो मिल गया हमें अगला टर्म। सात की अगर हम बात करें, यहाँ पे आपको बाईस लिखा हुआ दिखाई दे, तो हमने क्या किया, मल्टीप्लाइड बाई थ्री प्लस वन को जोड़ा सात में तो मिल गया हमें अगला टर्म। अगर हम बात करें एक सौ सत्रह की, तो यहाँ पे आप देखेंगे उनतीस गुणे हमने क्या किया, चार किया और नौ चौक छत्तीस, यानी कि ठीक है, और प्लस वन करेंगे तो यूनिट डिजिट सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या मिल गया, अगला टर्म मिल गया। यानी कि अब हम अगर बात करें नेक्स्ट वाले की, तो 146 में हम क्या करेंगे, इंटू फाइव प्लस वन करके 146 में जोड़ेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, अगली वैल्यू मिल जाएगी। और अगर हम यूनिट डिजिट की बात करें तो यूनिट डिजिट आएगा आपका वन, यूनिट डिजिट आपका आएगा वन। तो यूनिट डिजिट के साथ आप ऑप्शन को आसानी से पिक कर सकते थे। ये हो गया एक तरीका। दूसरा तरीके की अगर हम बात करें तो मल्टीपल के आसपास अगर हम जाएं तो multiplied by three plus one, multiplied by four plus one, multiplied by five plus one, दो पंचे दस, नौ पंचे पैंतालीस, छियालीस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई सिक्स प्लस वन, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे, लास्ट टाइम मैंने आपको क्या बोला, यूनिट डिजिट वन मिलेगा, छः छः बारह, छः छः छत्तीस, ओके, वहां पे आपको ऐड भी करना था तो वन नहीं, यूनिट डिजिट आपको सेवन मिलेगा, ठीक है। लास्ट टाइम मैंने आपको बता दिया यूनिट डिजिट वन मिलेगा। तो मल्टीप्लाइड बाई फाइव करना था, इस नंबर में प्लस वन करना था, प्लस ये नंबर भी आपको कंसीडर करना था, तो यूनिट डिजिट आपको मिलता सेवन, ठीक है। बाय मिस्टेक मैंने वन वहां पे बोल दिया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करोगे, मल्टीप्लाइड बाई सिक्स करोगे प्लस वन करोगे तो छह संग छत्तीस, यानी कि कैरी जाएगा तीन, छह चौको चौबीस, तीन सत्ताईस, कैरी जाएगा दो, छह कम छह दो आठ, और प्लस वन करोगे तो यानी कि यहाँ पे आपको मिल जाएगा एट सेवेंटी सेवन एज आंसर, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो वेरियस तरीके हैं यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन को सॉल्व करने के। बस क्या है कि आपको यहाँ पे ठीक ठाक नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है और स्पीड कैसे बूस्टअप करनी है, यानी कि अप्रोच क्या होना चाहिए उसके बारे में भी कहीं ना कहीं हम लोग यहाँ पे सीख रहे हैं डिटेल में, तो उस पर भी आपको फोकस्ड रहने की जरूरत है और उसको भी ध्यान में रख करके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, जिससे आपकी भी स्पीड क्या हो जाए, बूस्टअप हो जाए। हालांकि जब हम ऑप्शन की बात करेंगे तो ऑप्शन पे हम लोग देखेंगे कि कैसे स्मार्ट तरीके से हम लोग ऑप्शन को पिक करते हैं, यानी कि वहां पे भी कैलकुलेशन में भी हम लोग टाइम बचाएंगे। अगले अगर हम यहाँ पे बात करें क्वेश्चन की, तो देखिए दो का डिफरेंस, छह का डिफरेंस, नौ में से सात गए दो, तीन में से दो गए एक, बारह का डिफरेंस, फिर नौ में से नौ गए जीरो और पाँच में से तीन गए दो, यानी कि बीस का डिफरेंस। तो अगर हम बात करें दो और छः की तो इनके बीच में चार का डिफरेंस है, छः और बारह की बात करें तो इनके बाद इनके बीच में छः का डिफरेंस, और बारह और बीस की बात करें तो इनके बीच आठ का डिफरेंस। यानी कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं चार छः आठ, तो अगला कितने का हो जाएगा, दस का हो जाएगा। यानी कि बारह में हमने आठ जोड़ा तो मिल गया बीस, तो दस को हम बीस में जोड़ेंगे तो अगला मिल जाएगा हमें तीस। और जिस प्रकार बीस को हमने उनतालीस में जोड़ा तो हमें अगला टर्म मिल गया, उसी प्रकार तीस को हम फिफ्टी नाइन में जोड़ेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, अगला टर्म मिल जाएगा, जो कि क्या हो जाएगा एट्टी नाइन। इसी पे हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि डबल डिफरेंस से भी क्वेश्चन आपके कई बार इजीली बन जाते हैं। तो अगर एक बार के डिफरेंस में लॉजिक नहीं क्रैक हो रहा तो आप डबल डिफरेंस लेकर के भी क्वेश्चन को हल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की हम लोग यहाँ पे चर्चा करते हैं। दो से आठ, हालांकि यहाँ पे मल्टीपल के आसपास वैल्यू आपको जाती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम मल्टीपल की बात करें तो हम बोल सकते हैं टू फोर ज़ा एट या मल्टीप्लाइड बाई थ्री प्लस टू, क्योंकि ये भी आपको मल्टीप्लाइड बाई थ्री के आसपास की वैल्यू दिखाई दे रही है। लेकिन जब हम छब्बीस मल्टीप्लाइड बाई थ्री करेंगे तो आपको सिक्सटी टू के आसपास की वैल्यू दिखाई नहीं देगी। ना तो यहाँ पे आपका थ्री को मल्टीपल दिखाई दे रहा है, ना तो आपको यहाँ पे थ्री का मल्टीपल दिखाई दे रहा है। यानी कि हम सीधे सीधे क्या करेंगे, सबसे पहले डिफरेंस पे बात करेंगे। तो ये चीजें कैसे डेवलप होंगी, जब आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं, जब आप लॉजिक्स के साथ में फैमिलियर हो जाते हैं, तो ये चीजें आपके दिमाग में ऑटोमेटिक समझ में आ जाती है कि यहाँ पे हमें मल्टीपल की वैल्यू लेना है या फिर नहीं लेना है। मल्टीप्लाइड बाई टू हो रहा है, मल्टीप्लाइड बाई थ्री हो रहा है, टू के आसपास का मल्टीपल है, थ्री के आसपास का मल्टीपल है। डिफरेंस लेते समझ में आ जाता है, स्क्वायर में कुछ जोड़ा जा रहा है या क्यूब में कुछ घटाया जा रहा है, सारी बातें आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी जब आप क्या करेंगे, इस सेशन को खत्म कर रहे होंगे हमारे साथ। चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पे डिफरेंस की, तो यहाँ पे छह का डिफरेंस, यहाँ पे अगर हम बात करें तो सोलह में से आठ गया आठ बचेगा और एक बचेगा, यानी कि अट्ठारह का डिफरेंस। यहाँ पे हम बात करें तो बारह में से छह गया छह बचेगा, पांच में से दो गया तीन बचेगा, यानी कि छत्तीस का डिफरेंस। यहाँ पे अगर हम बात करें तो दो में से दो गए जीरो और बारह में से छह गए छह, यानी कि साठ का डिफरेंस। और यहाँ पे हम बात करें दो में से दो गए जीरो, ग्यारह में से दो गए नौ, यानी कि नब्बे का डिफरेंस। अब अगर आप ध्यान दें तो छह और अट्ठारह के बीच में कितने का अंतर है, बारह का अंतर है। अट्ठारह और छत्तीस के बीच में कितने का अंतर है, अट्ठारह का अंतर है। छत्तीस और साठ की बात करें तो कितने का अंतर है, चौबीस का अंतर है। साठ और नब्बे की बात करें तो कितने का अंतर है, तीस का अंतर है। तो डबल डिफरेंस लेने से आपको समझ में आया कि बारह प्लस छः अट्ठारह प्लस छः चौबीस प्लस छः तीस, तो अगला जो होगा वो कितने का अंतर होगा, छत्तीस का अंतर होगा। यानी कि छत्तीस को किसमें जोड़ना है, नाइन्टी में जोड़ना है। तो 90 प्लस थर्टी सिक्स करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी 126, जिसको आप 212 में ऐड करके मिसिंग टर्म को आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें तो हो जाएगा छः दो आठ, दो और एक तीन, दो और एक तीन, यानी कि 338 क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की बात करें तो देखो एक और तरीका होता है जो कि आपको फॉलो करना होता है। जरूरी नहीं कि क्वेश्चन में हम हर बार लेफ्ट टू राइट का ही कॉन्सेप्ट फॉलो करें। अगर राइट टू लेफ्ट में आपको वैल्यू इंक्रीजिंग ऑर्डर में दिखाई दे रही है, आसानी से वहां पे कैलकुलेशन किया जा सकता है, तो राइट टू लेफ्ट का भी कॉन्सेप्ट हम फॉलो करेंगे। और यही अप्रोच आपको मिसिंग टर्म में भी याद रखना, रॉन्ग टर्म में भी याद रखना है। यानी कि जरूरी नहीं कि हम लेफ्ट टू राइट का कॉन्सेप्ट ही फॉलो करें, राइट टू लेफ्ट का कॉन्सेप्ट अगर आपको दिखाई देता है तो आप वहां से इजीली पिक कर सकते हैं लॉजिक, तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि आप इस नंबर में क्लियरली देख सकते हैं। इस सीरीज की अगर हम बात करें, यहाँ पे आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे अगर हम बात करें एक और नौ के बीच में आठ का अंतर, नौ और छत्तीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सोलह में से नौ गए, सात और ये हो जाएगा दो, सत्ताईस का अंतर। यानी कि अगर हम एट की बात करें तो टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, फिर यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं सिक्सटी फोर का डिफरेंस है और यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी फाइव का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। यानी कि दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब, पांच का क्यूब, तो पांच से चार का क्यूब, फिर चार से तीन का क्यूब, तीन से दो का क्यूब। अब कितने का अंतर होगा, तो अब होगा एक के क्यूब का अंतर, और एक का क्यूब कितना होता है, एक होता है। यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें एक के क्यूब की, तो दो का क्यूब हमने नौ में से घटाया तो मिल गया हमें वन, और एक का क्यूब होता है एक, वन में से घटाओगे तो क्या मिल जाएगा, जीरो। यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हैं दो सौ पच्चीस में से हमने पांच का क्यूब घटाया तो मिल गया सौ, सौ में से चार का क्यूब घटाया तो मिल गया छत्तीस, छत्तीस में से हमने तीन का क्यूब घटाया तो मिल गया नौ, नौ में से हमने दो का क्यूब घटाया तो मिल गया एक, और एक में से हम क्या करेंगे, एक का क्यूब घटाएंगे तो यानी कि एक घटाएंगे तो वैल्यू मिल जाएगी हमें जीरो, जो कि क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपने देखा कि राइट टू लेफ्ट हम आए तो इजीली हमें क्या मिल गया, कॉन्सेप्ट मिल गया, यानी कि लॉजिक मिल गया। यहाँ पे क्या लॉजिक लग रहा है वो हमें आसानी से पता चल गया। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कितने का अंतर, एक का अंतर। यहाँ पे मैं बात करूं तो पांच का अंतर, यहाँ पे मैं बात करूं तो नौ तीन बारह और दस यानी कि तेरह का अंतर। यहाँ पे मैं बात करूं तो ग्यारह में से दो गया नौ और पांच में से तीन गया दो, उनतीस का अंतर। अगला हमें फाइंड करना है। जब यहाँ पे नहीं समझ में आएगा तो हमें क्या करना है, डबल डिफरेंस निकाल लेना है। अगर यहाँ पे हम बात करें डिफरेंस की तो चार का अंतर, यहाँ पे हम बात करें तो आठ का अंतर, यहाँ पे हम बात करें तो सोलह का अंतर, तो अगला कितने का हो जाएगा, बत्तीस का अंतर हो जाएगा, तो नौ दो हो जाएगा ग्यारह, तीन दो पाँच एक छः हो जाएगा, यानी कि वैल्यू कितनी मिल जाएगी one twenty two as answer आप यहाँ पे मार्क कर सकते हैं। ठीक है, चलिए टेंशन नहीं लेना है, आराम से पेशेंसफुली सेशन को वॉच करना है, बने रहना है हमारे साथ। और यहाँ पे हम लोग बहुत सारे, यहाँ पे अगर हम बात करें जैसे कि ना केवल नंबर सीरीज की बात करें, हम लोग बहुत सारे यहाँ पे अल्फ़ाबेट से रिलेटेड क्वेश्चंस का भी डिस्कशन करने वाले हैं। और अगर हम बात करें सीरीज टॉपिक में ही आपके जो मिसलिनियस क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं उनको भी हम लोग कैसे इजीली बना सकते हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पे सेवन से नाइन की, तो यहाँ पे मल्टीपल के आसपास के नंबर आपको देखने को मिल रहे हैं, यानी कि या तो मल्टीपल या तो डिफरेंस, और डिफरेंस ले भी लिया तो भी मल्टीपल है कि नहीं है ये कैसे निकालना है इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, तो आप दोनों तरीके से देख सकते हैं।
तो यहाँ पे अगर हम बात करें वन का मल्टीपल, फिर टू का मल्टीपल, फिर थ्री के मल्टीपल के पास, तो यहाँ पे वैल्यू आपको कह सकते हो कि है भी या नहीं भी है, फिर यहाँ पे फोर के मल्टीपल के आसपास वैल्यू देखने को नहीं मिल रही है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे पहले किसकी डिफरेंस की, तो डिफरेंस यहाँ पे प्रायोरिटी हो जाएगा हमारा। तो ये यहाँ पे टू का डिफरेंस, यहाँ पे अगर हम बात करें तो ग्यारह का डिफरेंस, यहाँ पे हम बात करें तो ट्वेंटी नाइन का डिफरेंस, पंद्रह में से नौ गए छः और नौ में से चार गए पाँच, यानी कि फिफ्टी सिक्स का डिफरेंस। नेक्स्ट वाला अपने को फाइंड करना है। तो दो और ग्यारह की बात करें तो नौ का डिफरेंस, ग्यारह और उनतीस की बात करें तो अट्ठारह का डिफरेंस, उनतीस और छप्पन की बात करें तो सोलह में से नौ गए सात और यहाँ पे चार में से दो गए दो, सत्ताईस का डिफरेंस। अगला कितने का होगा तो क्लियरली देख सकते हैं इन सब के बीच में नौ नौ, तो अगले के बीच में भी नौ का अंतर होगा, यानी कि सत्ताईस नौ कितना हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस को छप्पन में जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे दो आ जाएगा, पाँच तीन आठ एक नौ आ जाएगा, यानी कि नाइन्टी टू को ऐड करोगे एक सौ पाँच में तो वैल्यू मिल जाएगी आपको वन नाइन्टी सेवन, जो कि क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो एक बार के डिफरेंस नहीं बन रहा है तो डबल डिफरेंस कितना आपके लिए हेल्पफुल है ये भी आपने देखा। अगर आपकी सीरीज मल्टीप्लिकेशन या क्यूब या फिर अगर हम बात करें स्क्वायर पर बेस्ड है तो भी कैसे डिफरेंस आपकी हेल्प करेगा यह भी आपने देखा। यानी कि यहाँ पे अब केवल और केवल आवश्यकता क्या है कि हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें और लॉजिक्स के साथ में अगर हम फैमिलियर हैं तो क्वेश्चन को आसानी से बना पाएंगे। चलिए, इसके अलावा कुछ सीरीज आपके प्राइम नंबर वगैरह पर भी बेस्ड सीरीज आपको देखने को मिलती है, या अगर हम बात करें मल्टीपल सीरीज की, यानी कि कह सकते हैं आप अल्टरनेट सी, अल्टरनेट सीरीज या फिर मल्टीपल सीरीज, एक साथ आपके डबल डबल सीरीज दे दिए जाते हैं, तो उसको कैसे आइडेंटिफाई करना है। तो जब आपके नंबर ऑफ टर्म्स क्या होंगे, कहीं ज्यादा होंगे। अभी तक आपने जो भी सीरीज देखा वहां पे नंबर ऑफ टर्म्स आपको लिमिटेड दिखाई दे रहे थे, यानी कि जब नंबर ऑफ टर्म्स ज्यादा हो जाएंगे या डिफरेंस से जब लॉजिक नहीं क्रैक हो रहा, तो एक बार हमें इस बात से भी बिल्कुल फैमिलियर होकर जाना है, इस बात से अनजान नहीं बन के जाना है कि यहाँ पे डबल सीरीज भी एक साथ दी, दी जा सकती है, अल्टरनेट सीरीज भी आपको दी जा सकती है। कई बार तो आपको तीन तीन सीरीज एक साथ चलते हुए भी देखने को मिलेगा, यानी कि तीन तीन सीरीज आपके चलेंगे। इस वाले का रिलेशन अगर हम बात करें, इस वाले का रिलेशन इससे दे देगा, इस वाले का रिलेशन इससे दे देगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ट्रिपल सीरीज भी देखने को मिलती है कई बार। तो यहाँ पे अगर हम बात करें अल्टरनेट सीरीज की, तो उसके ऊपर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और डायरेक्ट भी कई बार ऐसा होता है कि अल्टरनेट सीरीज में आपके डायरेक्ट भी क्वेश्चन बनते हैं और अल्टरनेट अगर आप जाते हैं तो भी क्वेश्चन बनते हैं, तो उसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। जैसे यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो देखो नौ प्लस दो करोगे तो ग्यारह, फिर माइनस एक, फिर प्लस दो, फिर माइनस एक, प्लस दो, माइनस एक और प्लस दो, यानी कि डायरेक्ट भी आपको क्वेश्चन बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगला क्या करेंगे हम, माइनस वन करेंगे, एक तरीका। दूसरा तरीका अगर हम यहाँ पे अल्टरनेट जाते तो नौ से देखिए दस हो गया, दस से हो गया ग्यारह, ग्यारह से हो गया बारह, तो अगला क्या हो जाएगा यहाँ पे तेरह, यानी कि तेरह क्या मिल जाएगा आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्यारह से हो गया कितना बारह, बारह से हो गया कितना तेरह, तेरह से हो गया कितना चौदह, तो यानी कि अगर हम इसके बाद वाले टर्म की बात करते, तेरह के बाद वाले टर्म की बात करते तो आंसर कितना आ जाता, पंद्रह आ जाता, ठीक है। तो दोनों तरीके से आप यहाँ पे क्वेश्चन को हल कर सकते थे, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हैं plus two minus one, plus two minus one का कॉन्सेप्ट चला, तो दोनों ही तरीके से यहाँ पे आपको आंसर क्या मिलेगा थर्टीन, ठीक है। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखो बयालीस से हो जा रहा है अड़तीस, यानी कि माइनस चार, अड़तीस से हो जा रहा है तैंतीस, यानी कि माइनस पाँच, यहाँ पे माइनस छः, यानी कि अगला क्या हो जाएगा माइनस सात, तो सत्ताईस में से सात घटाओगे तो कितना हो जाएगा बीस। इसी प्रकार अगर हम इसकी बात करें तो माइनस पाँच, माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, यानी कि क्या हो जाएगा छब्बीस। तो चाहे आप अल्टरनेट बना लीजिए, चाहे आप सीक्वेंस बना लीजिए, क्वेश्चन बनना चाहिए। एग्जाम में कहीं ना कहीं आपका जो मोटिव है एक सीट सुनिश्चित करने का, वो मोटिव आपका पूरा होना चाहिए, ठीक है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। पांच से नौ, चार का डिफरेंस, नौ से तेरह, चार का डिफरेंस, तेरह से सत्रह, चार का डिफरेंस, ठीक है। तो सीधे सीधे आपको सब में चार का अंतर देखने को मिल रहा है, तो तैंतीस और चार कितना हो जाएगा सैंतीस, और सैंतीस और चार हो जाएगा कितना इकतालीस, यानी कि फोर्टी वन। एक तरीका। दूसरा तरीका अगर हम बात करें तो आठ पाँच तेरह, तेरह आठ इक्कीस, इक्कीस आठ उनतीस, ऐसे भी आप जा सकते थे। बात वही है, यानी कि डबल सीरीज में आपको कई बार कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस भी देखने को मिलते हैं, जो कि अल्टरनेट टर्म में ही समझ पाना इजी होता है, और कई बार आपके सीक्वेंस में क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं, जो कि चाहे आप अल्टरनेट से बना लीजिए, चाहे आप डायरेक्ट बना लीजिए। नेक्स्ट अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं, बारह से तैंतीस, तैंतीस से पचपन, बारह से अगर हम तैंतीस की बात करें तो तीन में से दो जाएगा तो एक बचेगा, तीन में से एक जाएगा तो दो बचेगा, इक्कीस का डिफरेंस। पाँच में से तीन जाएगा तो दो बचेगा, पाँच में से तीन जाएगा तो दो बचेगा, यानी कि बाईस का डिफरेंस। फिर सात में से पाँच जाएगा तो दो बचेगा, सात में से पाँच जाएगा तो दो बचेगा, ठीक है। यहाँ पे अच्छा मैंने गड़ गड़बड़ तो नहीं है, तीन में से दो गया एक, ठीक है, ओके। चलिए बात कर लेते हैं। अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं तो ये बनने वाला नहीं है। क्यों नहीं बनने वाला है? क्योंकि आप स्क्वायर लगा लीजिए, क्यूब लगा लीजिए, डबल डिफरेंस ले लीजिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है, डिवीजन कर लीजिए, जो मर्जी कर लीजिए, ये क्वेश्चन बनने वाला नहीं है। क्यों नहीं बनने वाला है? क्योंकि सीरीज में लॉजिक ही कुछ ऐसा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं एक की, इसके हम फर्स्ट टर्म की बात करेंगे, इसके हम फर्स्ट टर्म की बात करेंगे, इसके फर्स्ट टर्म की बात करेंगे, इसके फर्स्ट टर्म की बात करेंगे और इसके फर्स्ट टर्म की बात करेंगे। तो एक से हो गया तीन, तीन से हो गया पाँच, पाँच से हो गया सात, सात से हो गया नौ। यहाँ पे आपको अगर मैं बात करूँ तो ऑड नंबर की सीरीज देखने को मिल रही है और इसके सेकंड टर्म की बात करें तो आपको प्राइम नंबर की सीरीज देखने को मिल रही है दो, तीन, पाँच, सात और ग्यारह। ठीक है, हालांकि इस प्रकार का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि इसकी प्रोबेबिलिटी ना के बराबर है। फिर भी अगर कभी फंस जाओ ऐसे क्वेश्चन में तो ऐसे क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, यानी कि यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट टर्म के लिए अलग यहाँ पे सीरीज और सेकंड टर्म के लिए अलग, ऐसा लॉजिक आपको अल्टरनेट सीरीज में देखने को मिल सकता है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। सत्रह से हो जा रहा है अड़तीस, यानी कि यहाँ पे हम बात करें अगर अंतर की तो आठ में से सात गए एक, तीन में से एक गए दो। यहाँ पे हम बात करें तो नौ में से आठ गए एक और पांच में से तीन गए दो। यहाँ पे हम बात करें तो दस में से नौ गया एक और यहाँ पे अगर हम बात करें सात में से पाँच गए दो, यानी कि सब में आपको इक्कीस का अंतर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे भी वैल्यू कितनी हो जाएगी एक सौ एक, यानी कि यहाँ पे भी अंतर कितने का हो जाएगा, इक्कीस का हो जाएगा। क्लियर। अब हम लोग आते हैं ऑप्शन के साथ क्वेश्चन को कैसे बनाना है इस मुद्दे पर। ठीक है, चलिए, तो I hope कि अभी तक आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस भी हो गई होगी, कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन में स्मार्ट अप्रोच कैसे अपनाना है, कैसे उसको फॉलो करना है, कैसे एग्जाम में इंप्लीमेंट करना है, इन बातों पे हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे फटाफट से आपकी स्क्रीन पे दो दो करके क्वेश्चन आ रहे हैं, हम लोग दोनों को ही फटाफट से क्या करेंगे, निपटाते हुए बनाते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तैंतीस से हो जा रहा कितना, पैंतीस, यानी कि दो का डिफरेंस, पैंतीस से हो जा रहा अड़तीस, तीन का डिफरेंस, अड़तीस से हो जा रहा तिरालीस, पांच का डिफरेंस, तिरालीस से हो जा रहा पचास, सात का डिफरेंस। अगला कितने का डिफरेंस होगा, अगला नंबर क्या होगा, फटाफट से आप लोगों को बताना है। और साथ ही साथ मैंने कहा यह भी बताना है कि आपके कितने प्रश्न सही हुए, कितने क्वेश्चंस आपके सही सही बने, किन लॉजिक्स के साथ में आप फैमिलियर नहीं थे, कौन से क्वेश्चन आपको या लॉजिक आपको नए देखने को मिले, इसके बारे में भी आपको कमेंट करके बताना है। तो अगर मैं बात करूं इन नंबर्स की तो ये नंबर्स आपके कैसे हैं, तो ये आपके प्राइम नंबर्स हैं, यानी कि अगला आपका प्राइम नंबर क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। और बेसिकली हम मिस्टेक क्या करते हैं, यहाँ पे हम 59 को भी आंसर मार्क करके चले आते हैं। तो सबसे पहले तो ये बताना है कमेंट करके कि कितने लोगों का आंसर यहाँ पे 59 आया था ईमानदारी के साथ। चलिए, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी 61। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने का डिफरेंस, एक का डिफरेंस, यहाँ पे तीन का डिफरेंस, यहाँ पे x का डिफरेंस लेंगे, यहाँ पे हम लेंगे y का डिफरेंस। अब देखेंगे कि x प्लस वाई की वैल्यू टोटल कितनी आ रही है और उसको हम दो भागों में ब्रेक करके क्या इस सीरीज को एक वैलिड फॉर्मेट में देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं। फिर से समझिए तरीके को।
ऐसे क्वेश्चंस में करना क्या होता है, एक का डिफरेंस, तीन का डिफरेंस, एक्स का डिफरेंस, वाई का डिफरेंस। अब x और y की जो वैल्यू आएगी उसको हम टू पार्ट्स में ब्रेक करेंगे और देखेंगे कि एक तीन वाले जो सीक्वेंस है ये एक वैलिड फॉर्मेट में बनता हुआ दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आपको वैल्यू मिल रही है बारह, और बारह को अगर हम दो भागों में जो तोड़ें तो यहाँ पे एक मिलेगा पाँच, एक मिलेगा सात। यानी कि अगर हम बात करें एक, तीन, पाँच और सात, एक आपको वैलिड सीक्वेंस में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि बारह को हम छः और छः के भाग में भी तोड़ सकते थे, हम इसको चार और आठ के भाग में भी तोड़ सकते थे, लेकिन हम अगर बात करें इसके सीक्वेंस की तो इसके सीक्वेंस में अगर आप इसको ब्रेक करेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। हालांकि ये तो काफी छोटा सा नंबर है, बड़े नंबर्स पे भी हम लोग इस प्रकार के क्वेश्चन को हल करेंगे और वहां पे भी देखेंगे कैसे नंबर्स को हम लोग ब्रेक करके एक वैलिड सीक्वेंस को बना पाते हैं। तो ये एक सीक्वेंस आपको वैलिड बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि एक का डिफरेंस, तीन का डिफरेंस, पांच का डिफरेंस, तो हम सत्ताईस से पांच जोड़ेंगे तो वैल्यू कितनी मिल जाएगी, बत्तीस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले अगर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे देखिए दो का डिफरेंस, यहाँ पे मैंने कहा x का डिफरेंस लेंगे, यहाँ पे हम लोग लेंगे y का डिफरेंस, और यहाँ पे भी हम देखेंगे कितने का डिफरेंस है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है नौ, दो, ग्यारह और फिर छः, यानी कि आठ का डिफरेंस, ठीक है। अब दो का डिफरेंस है, यहाँ आठ का डिफरेंस। अब x और y की वैल्यू देख लेते हैं, तो यहाँ पे आपको x और y की वैल्यू देखने को मिल रही है दस की। दस को अगर हम दो भागों में जोड़ेंगे, तोड़ेंगे तो एक ले लेंगे हम चार और एक ले लेंगे हम छह, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दो, चार, छह और आठ। क्लियरली आपको एक वैलिड सीक्वेंस बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि निन्यानवे में हमें क्या जोड़ना था, चार जोड़ना था, तो वैल्यू कितनी मिल जाएगी एक सौ तीन, और एक सौ तीन में जब हम क्या करेंगे छह जोड़ेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी एक सौ नौ, यानी कि ये बिल्कुल वैलिड होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, जिसको हम आसानी से बना सकते थे। सात से हो जा रहा है आठ, यानी कि एक के मल्टीपल के आसपास है, यहाँ पे देखो दो के मल्टीपल के आसपास, यहाँ पे तीन के मल्टीपल के आसपास, तो अगला क्या हो जाएगा चार के मल्टीपल के आसपास। यूनिट डिजिट सब में अलग है, देखो कैसे स्मार्ट तरीके से क्वेश्चन को बनाते हैं। Multiplied by one plus one, multiplied by two plus one, यानी आठ दूनी सोलह प्लस वन, और multiplied by three plus one, तो अगला क्या हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई फोर, यानी कि यूनिट डिजिट मिले एट प्लस वन करोगे तो यूनिट डिजिट मिलेगी नाइन, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा eighty, sorry multiplied by two, गड़बड़ है गड़बड़ है, वेट बता रहा हूं, वेट कर लेते हैं, ऑप्शन नहीं मिल रहा है। यहाँ पे अगर हम देखें तो multiplied by one plus one, multiplied by two plus one, multiplied by three plus one हो रहा है, तो मल्टीप्लाइड बाई फोर प्लस वन होना चाहिए, यानी मल्टीप्लाइड बाई फोर करोगे तो वैल्यू हो जाएगी दो सौ आठ, प्लस एक करोगे तो वैल्यू होनी चाहिए दो सौ नौ, ठीक है। अब देखते हैं कि क्या यहाँ पे ऑप्शन में गड़बड़ है या इसके अलावा भी कुछ लॉजिक लगता हुआ दिख रहा है, दोनों पे हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं।
दूसरे अगर मैं लॉजिक की बात करूं तो यहाँ पे एक का डिफरेंस, यहाँ पे सत्रह और आठ में नौ का डिफरेंस, सत्रह और बावन की बात करें तो बारह में से सात गया पाँच और पाँच में से एक गया चार। डबल डिफरेंस लेंगे तो भी यहाँ पे बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, यानी कि कहीं ना कहीं गड़बड़ी कहाँ है, आपके ऑप्शन में है। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा इसके लिए दो सौ नौ। टेंशन मत लो, एग्जाम में आपको ठीक ठीक ऑप्शन देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि यूनिट डिजिट मार दी एट्टी नाइन तो आ, दो यूनिट डिजिट होगा तो आपको एक अलग से दो सौ नौ ऑप्शन दिया गया होगा, जिसको आप मल्टीप्लाइड बाई फोर तो बिल्कुल इजीली गेस कर सकते हो कि यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाई टू ही करेंगे तो वैल्यू आपकी हंड्रेड से ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि एट्टी नाइन किसी हाल में आंसर नहीं होने वाला है। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले अगर क्वेश्चन की बात करें तो एक से हो जा रहा है नौ, आठ का डिफरेंस। तिहत्तर और नौ का अगर हम डिफरेंस की बात करें तो तेरह में से नौ गए चार और यहाँ पे बचेगा छः, यानी कि चौंसठ। नौ में से तीन गए छः और आठ में से सात गए एक और दो, यानी कि दो सौ सोलह। अब मैंने आपको कहा कि आप अगर स्क्वायर और क्यूब बिल्कुल आपके टंग पे नहीं है, आपके दिमाग में फीड नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप स्ट्रगल करने वाले हैं एग्जाम हॉल में। तो अगर आप ध्यान दें तो आठ होता है आपका दो का क्यूब, चौंसठ होता है आपका चार का क्यूब और दो सौ सोलह होता है आपका छः का क्यूब, यानी कि दो का क्यूब, चार का क्यूब, छः का क्यूब, तो अगला कितने का हो जाएगा आठ का क्यूब। और आठ का क्यूब कितना होता है तो आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह। पाँच सौ बारह को यहाँ पे आप ऐड करोगे तो नौ दो ग्यारह हो जाएगा, आठ दो दस हो जाएगा, यहाँ पे छः और दो आठ हो जाएगा, यानी कि आठ सौ एक क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन में यहाँ पे आपको दो का अंतर देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको चौवालीस छः पचास आठ का अंतर देखने को मिल रहा है, यहाँ पे एक्स का अंतर, यहाँ पे वाई का अंतर, और एक्स और वाई की वैल्यू एक वैलिड सीक्वेंस में हो, इसको देखने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे तो छः और दो की बात करें तो चार का अंतर, आठ और पाँच की बात करें तो तीन का अंतर, यानी कि चौंतीस का अंतर आपको देखने को मिलना चाहिए। तो दो और आठ की बात करें तो दो और आठ में छः का अंतर है, यानी कि यहाँ पे हम अगर छः का अंतर लेते हैं तो आठ और छः मिल जाएगा हमें चौदह, और चौदह और छः की बात करें तो मिल जाएगा बीस, यानी कि बीस और चौदह मिलकर के नंबर बनाते हैं चौंतीस, यानी कि ये आपका जो एक सीक्वेंस है, जो ये सीरीज है, बिल्कुल वैलिड होती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि यहाँ पे हम बात करेंगे टू का डिफरेंस, एट का डिफरेंस, फोर्टीन का डिफरेंस और ट्वेंटी का डिफरेंस। और जब आप यहाँ पे डबल डिफरेंस लेंगे तो यहाँ पे आपको सब, यहाँ पे आपको सब में सिक्स सिक्स का क्या होगा, इंक्रीमेंट नजर आएगा। ठीक है, तो यानी कि अगर हम बात करें आंसर की तो बावन चार छप्पन और दस छाछठ, यानी कि सिक्सटी सिक्स क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। नहीं फिफ्टी टू में हमें क्या करना है, फोर्टीन ऐड करना है। कॉन्सेप्ट क्या लगा, लॉजिक क्या लगा, इसके ऊपर ऑलरेडी हम डिस्कस करते हुए इतनी देर से चले आ रहे हैं। तो I hope कि अभी आपकी भी स्पीड कहीं ना कहीं आ चुकी होगी, आप भी क्वेश्चन को हमारे साथ बना रहे होंगे। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो क्लियरली आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कितने का अंतर, 196 का अंतर। और जैसे ही 196 दिखा तो आपके दिमाग में 14 का स्क्वायर भी बिल्कुल आ जाना चाहिए, यानी कि इसके साथ साथ आपको 14 का स्क्वायर भी दिखाई देना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे 6 में से 2 जाएगा तो 4 आएगा, 9 में से 5 जाएगा तो 4 आएगा, यहाँ पे 2 में से 1 जाएगा तो 1 आएगा, यानी कि 14 के स्क्वायर के बाद ये हो गया 12 का स्क्वायर। और अगर हम 2 में से 2 की बात करें तो 0, जैसे ही 0 दिखा यानी कि आपके दिमाग में आना चाहिए 10 का स्क्वायर, तो अगला क्या आ जाएगा, 8 का स्क्वायर आ जाएगा। एक बार आपको प्लस होता हुआ दिखाई दे रहा है, एक बार आपको माइनस होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि यहाँ पे हमने प्लस किया है, यहाँ पे हमने माइनस किया है, यहाँ पे हमने प्लस किया, तो अगला क्या करेंगे, माइनस करेंगे। कितना माइनस करेंगे तो 8 का स्क्वायर माइनस करेंगे, यानी कि 12 में से 4 जाएगा 8। यूनिट डिजिट आपको एक ही में 8 नजर आ रहा है, आप उसी को क्या करेंगे, आंसर मार्क करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो 9 के डबल के आसपास की वैल्यू आपको दिखाई दे रही है, 9 का डबल 18 माइनस एक कह सकते हैं। अगर हम बात करें 18 गुणे तीन की तो 18 गुणे सॉरी सत्रह गुणे तीन की तो सत्रह गुणे तीन होता है, यानी कि यहाँ पे हम करें मल्टीप्लाइड बाई टू माइनस वन। क्यों मैं मल्टीप्लाई ले रहा हूँ, क्यों मैं यहाँ पे डिफरेंस नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू आपको अगर मैं बात करूं एक सौ तिरानवे और नौ सौ इकसठ की तो लगभग आप देखेंगे कि इसके 4 गुने से ज्यादा की ये वैल्यू है, यानी कि मल्टीपल में वैल्यू आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। और माइनस में है तो यानी कि हम कह सकते हैं कि अगर हमने 5 से भी मल्टीप्लाई किया तो भी आपको वैल्यू माइनस में होती हुई दिखाई देगी, यानी कि 4 गुने से ज्यादा या 5 गुने से कम, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें मल्टीप्लाइड बाई टू माइनस वन, अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो मल्टीप्लाइड बाई थ्री और ये मल्टीप्लाइड बाई फोर हो सकता है, तो ये मल्टीप्लाइड बाई फाइव के आसपास भी आपको देखने को मिल रहा है। तो एक लॉजिक हम ऐसे गेस कर सकते हैं क्वेश्चन को देख करके, यानी कि अगर नौ दूनी अट्ठारह करें माइनस वन तो सत्रह तिया क्या होता है इक्यावन माइनस वन, यानी कि एक ऑप्शन आपका पचास बन सकता है। अगर हम पचास की बात करें तो पचास गुणे हम क्या करेंगे यहाँ पे चार, सत्रह तिया इक्यावन माइनस वन भी हो सकता है, माइनस टू भी देखने को मिल सकता है, इससे ज्यादा भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। क्योंकि जब हमने मल्टीप्लाइड बाई टू किया तो यहाँ पे माइनस वन हुआ, हम यहाँ पे सत्रह गुणे तीन अगर करें माइनस वन करें तो वैल्यू एक पचास मिल रही है, लेकिन जब हम पचास गुणे चार करेंगे और माइनस वन करेंगे तो यहाँ पे हमें वन नाइनटी नाइन देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा भी नंबर हो सकता है, यानी कि हमने सिर्फ क्या किया, गेस किया कि ये एक आंसर आपका हो सकता है। अब हम यहाँ एग्जैक्ट लॉजिक फाइंड करने का प्रयास करेंगे कि कैसे एग्जैक्ट लॉजिक हम लोग यहाँ पे फाइंड कर सकते हैं। देखो Multiplied by two minus one. तो नेक्स्ट तो पता है कि मल्टीप्लाइड बाई थ्री हो रहा है लेकिन माइनस वन नहीं हो रहा है, तो हम बात करेंगे मल्टीप्लाइड बाई थ्री की, माइनस कोई ना कोई आपकी एक वैल्यू होगी एक्स मान लेते हैं। फिर नेक्स्ट क्या होगा, मल्टीप्लाइड बाई फोर होगा, माइनस कोई ना कोई वैल्यू होगी जिसको हम वाई मान लेते हैं। यहाँ पे ये तो पता है कि मल्टीप्लाइड बाई फाइव होगा, जब इसका हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, अगर इसको हम दो सौ मान लेते हैं तो दो सौ गुणे पाँच करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी कितनी आपको, एक हज़ार। और यहाँ पे कितना ज्यादा हम ले रहे थे, सात ज्यादा ले रहे थे, यानी कि एक हज़ार में से हम क्या करेंगे, पैंतीस को माइनस कर देंगे तो वैल्यू मिल जाएगी हमें कितनी, पैंसठ। यानी कि नाइन सिक्सटी फाइव होना चाहिए था, लेकिन हमें उससे कितना कम दिखाई दे रहा है, चार कम दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे एक कम दिखाई दिया, तो यहाँ पे दो कम, यहाँ पे तीन कम, यहाँ पे तभी हमें क्या मिल जाएगा, चार कम वैल्यू मिल जाएगी। तो कैसे आइडेंटिफाई करना था वो तरीका भी मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं कि आंसर अपने को कैसे निकालना है और आंसर एग्जैक्ट क्या होने वाला है। तो मल्टीप्लाइड बाई टू माइनस वन किए तो मिल गया ये, मल्टीप्लाइड बाई थ्री माइनस टू करेंगे तो मिल जाएगा अगला टर्म, यानी कि सत्रह इक्यावन माइनस दो करोगे तो फोर्टी नाइन। अब इसको हमें चेक करना है, यानी कि मल्टीप्लाइड बाई फोर माइनस थ्री करके देखेंगे कि अगला टर्म मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। पूरा मल्टीप्लाई करने नहीं जाना है, केवल यूनिट डिजिट से चेक करोगे। नौ चौक छत्तीस यानी कि यूनिट डिजिट छह माइनस तीन करोगे यूनिट डिजिट तीन, बिल्कुल वैलिड होता हुआ दिखाई दे रहा है। आंसर मार्क करिए, आगे बढ़िए। पूरा पूरा आपको कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो थ्री और फोर्टीन की अगर हम बात करें तो कितने के मल्टीपल के आसपास आपको ये नंबर दिखाई पड़ रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, या तो ये फाइव के मल्टीपल के पास आप कह सकते हैं मल्टीप्लाइड बाय फाइव माइनस वन, या फिर अगर हम बात करें तो मल्टीप्लाइड बाई फोर प्लस टू के आसपास का नंबर आपको दिखाई दे रहा है। इन द सेम वे अगर हम यहाँ पे बात करें तो फोर्टीन अगर हम देखें मल्टीप्लाइड बाई अगर हम यहाँ पे फोर करें तो फोर्टीन मल्टीप्लाइड बाई फोर कितना होता है, फिफ्टी सिक्स होता है। जबकि हम फोर्टीन मल्टीप्लाइड बाई थ्री करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू आपको काफी दूर दिखाई दे रही है। यानी कि अगर हम बात करें थ्री को फोर्टीन से जब हमें कंसीडर करना है दो टर्म्स के बीच के डिफरेंस के तौर पे, तो यहाँ पे हम लॉजिक क्या प्रीफर करेंगे, मल्टीप्लाइड बाई फाइव माइनस वन। यहाँ पे अगर हम बात करें तो multiplied by four plus two. Next one की अगर हम बात करें तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन यानी कि एक सौ पचास और एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर यानी कि वन सेवेंटी फोर। तो मल्टीप्लाइड बाई अगर हम बात करें यहाँ पे थ्री माइनस थ्री होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा, multiplied by four plus sorry multiplied by three multiplied by two हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई टू प्लस फोर। तो मल्टीप्लाइड बाई अगर हम टू की बात करें तो सत्रह दूनी चौंतीस यानी कि तीन सौ बयालीस हो जाएगा, प्लस चार करोगे तो तीन सौ छियालीस यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन में आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं multiplied by one multiplied by two multiplied by three यानी कि अगला क्या हो जाएगा multiplied by four, option number D right answer हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, चलिए देखते हैं। अगर इसको हम बात करें मल्टीप्लाइड बाई वन प्लस वन, एक तरीका। दूसरा तरीका हम बोल सकते थे इसको मल्टीप्लाइड बाई टू माइनस वन। यहाँ पे अगर हम बात करें तो मल्टीप्लाइड बाई टू प्लस टू, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो हम इसको बोल सकते थे मल्टीप्लाइड बाई थ्री माइनस वन। यहाँ पे अगर हम बात करें तो एट मल्टीप्लाइड बाई वन हुआ, फिर मल्टीप्लाइड बाई टू हुआ, यानी कि यहाँ पे आपको मल्टीप्लाइड बाई थ्री होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, यानी कि ये तरीका यहाँ पे आपका वैलिड नहीं होगा। तो हम इस तरीके को क्या करेंगे, फॉलो करेंगे, यानी कि मल्टी, ओके वेट करते हैं, हो सकता है multiplied by one multiplied by two multiplied by one चलेगा, लेकिन मल्टीप्लाइड बाई अगर हम वन भी करेंगे तो भी यहाँ पे बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, यानी कि इस तरीके को हमें हटाना होगा। अब बात कर लेंगे इस वाले तरीके की जो ऊपर हम फॉलो करते हुए जा रहे थे। तो अगर मैं बात करूं, यहाँ पे आप देखेंगे मल्टीप्लाइड बाई टू माइनस वन, यानी कि यहाँ पे multiplied by two minus one multiplied by three minus one multiplied by two minus one, तो अगला क्या हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई थ्री माइनस वन, यानी कि फिफ्टीन थ्री होता है फोर्टी फाइव माइनस वन करोगे तो फोर्टी फोर, आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की बात करें तो आठ का डबल सोलह, सोलह इंटू चार, यानी कि यहाँ पे इंटू आठ आपको दिखाई दे रहा, तो डिवाइडेड बाई एट। मैंने कहा जरूरी नहीं कि हर बार आप क्या करो लेफ्ट टू राइट का ही अप्रोच फॉलो करो, राइट टू लेफ्ट भी आने से कई बार क्वेश्चन आपके इजीली बन जाते हैं। तो divided by eight divided by four divided by two, तो अगला क्या हो जाएगा डिवाइडेड बाई वन, यानी कि वैल्यू मिल जाएगी आपको एट, जो कि ऑप्शन नंबर ए में आपको क्लियरली दिया गया है। चलिए फटाफट से आते हैं अगले क्वेश्चन में, जो कि आपके SSC CHSL 2020 में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पे अगर हम बात करें लॉजिक की, तो सबसे पहले हम लोग आते हैं डिफरेंस पे। डिफरेंस की अगर हम बात करें तो 24 और 35 के बीच में 11 का डिफरेंस, 35 और अगर हम बात करें इक्यावन की तो 11 में से 5 गया 6, 4 में से 3 गया 1, यानी कि 16 का डिफरेंस। 13 में से अगर 3 में से 1 गए तो 2, 7 में से 5 गए 2, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो 12 में से 3 गए 9 और 9 में से 7 गए 2। डिफरेंस के डिफरेंस की अगर हम बात करें तो 11 और 16 के बीच में 5 का डिफरेंस, 16 और 22 के बीच में 6 का डिफरेंस, 22 और 29 के बीच में 7 का डिफरेंस, तो अगला हो जाएगा आपका 8 का डिफरेंस। 29 और 8 की बात करें तो हो जाएगा 37, यानी कि 7 और 2 यहाँ पे हो जाएगा 9, यहाँ पे हो जाएगा आपका 3 और यहाँ पे हो जाएगा 1, यानी कि 139 will be answer for this particular question, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। तो एग्जाम में भी क्वेश्चन किस तरीके से, और जो क्वेश्चन मैंने आप लोगों को कराया वह भी एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, ठीक है, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, यानी कि एग्जाम में आपको इस प्रकार से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करें अगले क्वेश्चन की, तो चार से ग्यारह हो रहा है और यहाँ पे हो रहा है थर्टी वन, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे मल्टीपल की तो फोर थ्रीजा कितना होता है, ट्वेल्व होता है, थ्री के मल्टीपल के आसपास है, या फिर हम बोल सकते हैं मल्टीप्लाइड बाई टू प्लस थ्री, लेकिन यहाँ पे आपको मल्टीप्लाइड बाई टू के आसपास तो वैल्यू दिखाई नहीं दे रही, जबकि यह भी मल्टीप्लाई, अगर यहाँ पे हम करेंगे मल्टीप्लाइड बाई टू, फिर यहाँ करेंगे मल्टीप्लाइड बाई थ्री, लेकिन यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाई फोर होता हुआ आपको दिखाई नहीं दे रहा। यानी कि हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, डिफरेंस की। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डिफरेंस की। डिफरेंस की बात करें तो आठ का डिफरेंस, फिर बात करें तो बीस का डिफरेंस, फिर बात करें तो यहाँ पे चार और यहाँ पे तीन, चौंतीस का डिफरेंस, फिर बात करें तो तेरह में से पाँच गया आठ, आठ में से छः गया दो और यहाँ पे एक, यानी कि एक सौ अट्ठाईस का डिफरेंस। यहाँ पे आप देख सकते हैं बारह का डिफरेंस, यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना, चौदह का डिफरेंस, लेकिन यहाँ पे आपको प्रॉपर डिफरेंस या फिर वैल्यू देखने को नहीं मिल रही, यानी कि यहाँ पे आपको लॉजिक अलग लगता हुआ दिखाई देगा। चलिए, जब आपको डिफरेंस के डिफरेंस से भी यहाँ पे वैल्यू बनती हुई दिखाई नहीं दी तो हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले हम बात करेंगे मल्टीपल की। तो मल्टीप्लाइड बाय अगर हम थ्री करें और माइनस वन करें तो वैल्यू मिल गई हमको ग्यारह। यहाँ पे अगर हम बात करें multiplied by three, multiply sorry multiplied by three से यहाँ पे वैल्यू नहीं बनेगी, तो हम इसको जाएंगे मल्टीप्लाइड बाई टू से। हम यहाँ पे अप्रोच लगाएंगे मल्टीप्लाइड बाई टू प्लस थ्री का। यहाँ पे हम अप्रोच लगाएंगे मल्टीप्लाइड बाई थ्री माइनस टू का। यहाँ पे हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई टू प्लस थ्री और यहाँ पे हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई थ्री माइनस टू। अब हम यूनिट डिजिट से चेक करेंगे कि क्या ये लॉजिक लगता हुआ दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा। तो पांच तिहाई करोगे पंद्रह, माइनस दो करोगे तो तेरह, यूनिट डिजिट आ गया तीन। यानी कि अगला जो लॉजिक लगने वाला है वो क्या लगने वाला है, मल्टीप्लाइड बाई टू प्लस थ्री का। तो वन नाइनटी थ्री का डबल करोगे उन्नीस दूना अड़तीस, यानी कि वन एट्टी सिक्स और प्लस थ्री करोगे तो सॉरी उन्नीस दूना अड़तीस, थ्री एट्टी सिक्स प्लस थ्री करोगे तो थ्री एट्टी नाइन आपको यहाँ पे वैल्यू मिलेगी, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में दिया गया। तो क्वेश्चन नहीं बने, फटाफट से आपको मैंने वेरियस तरीके बताए हैं। डिफरेंस ले लीजिए, डबल डिफरेंस ले लीजिए, उसके बाद मल्टीपल के भी आपके alternate multiplied by two multiplied by three और यहाँ पे एडिशन भी अल्टरनेट हो रहा है प्लस थ्री और माइनस टू का, ठीक है। तो वेरियस आपके पास तरीके हैं, वेरियस अप्रोच है जिनसे आप क्वेश्चंस को क्या कर सकते हैं, आसानी से बना सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक अपना रहने वाला अल्फाबेटिकल सीरीज, जिसको हम लोग क्या करेंगे नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग यहाँ पे अल्फाबेटिकल सीरीज या कुछ अन्य प्रकार के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बनते हैं उनको भी हम लोग डिस्कस करेंगे, तो देखना बिल्कुल भी ना भूलें, हमारे साथ जुड़े रहें। और मैंने जैसे कि आप लोगों को बताया कि कमेंट करके जरूर बताएं कि पूछे गए प्रश्नों में से कितने प्रश्न आपके सही हुए या ऐसे कौन से लॉजिक्स थे जिनके साथ में आप फैमिलियर नहीं थे, यानी कि वो लॉजिक आपके लिए नए थे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।